आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे यूजीसी की तरफ से जारी किए गए एक नए NOTICE के बारे में, जो कि यूनिवर्सिटी को भी और साथ में STUDENTS को भी जानना भी ज़रूरी है और साथ में उसे अच्छी तरीके से समझना भी ज़रूरी है। तो आज की वीडियो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आप इस NOTICE को इस समय स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये NOTICE जो है वो यूजीसी की तरफ से अपनी वेबसाइट पर जारी किया गया है, वहाँ पर से आप भी चाहें तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं, वरना आप मेरे Telegram channel chauhan videos YT, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर से भी आप इस जो NOTICE है उसको डाउनलोड कर पाएंगे पीडीएफ फॉर्मेट में। सब्जेक्ट जो है इसका वो है दीक्षारंभ स्टूडेंट इंडक्शन प्रोग्राम, यानी कि स्टूडेंट इंडक्शन प्रोग्राम के रिलेटेड ये है। इंडक्शन प्रोग्राम क्या होता है यूनिवर्सिटीज़ में और STUDENTS के लिए? तो IGNOU जो है, आप जानते हैं कि IGNOU की जो यूनिवर्सिटी है, ओपन यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर रेगुलर क्लासेस जो होती है वो STUDENTS की स्टडी सेंटर्स में नहीं करवाई जाती। तो क्या होता है कि जब कोई भी न्यू स्टूडेंट किसी भी नए कोर्स में इनरोल करता है तो उससे पहले उनको एडमिशन कंफर्म होने के बाद उनकी पढ़ाई शुरू होने से पहले एक क्लास जो होती है उनकी वो इंडक्शन प्रोग्राम की होती है, जिसमें उनको सारी जानकारी दी जाती है कि IGNOU का किस तरीके से सिस्टम है, कैसे IGNOU के अंदर आपको अपनी पढ़ाई करनी है, कैसे अपने एग्जाम देने हैं, कैसे अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करना है, कब एग्जामिनेशन फॉर्म निकलेगा, कब आपका स्टडी मटेरियल आएगा, कैसे आप अपने स्टडी मटेरियल को ऑनलाइन भी एक्सेस कर सकते हैं, उसके अलावा आपको रीजनल सेंटर से क्या-क्या सुविधाएं मिल सकती हैं, स्टडी सेंटर में किस तरीके से सुविधाएं मिलती है, प्रैक्टिकल्स किस तरीके से होते हैं, प्रैक्टिकल्स का शेड्यूल कब आता है, कैसे आता है, कैसे आपको पता चलेगा। तो ये सारी जो जानकारी होती है वो STUDENTS को इंडक्शन मीटिंग के माध्यम से जो है वो शुरुआत में ही दे दी जाती है, ताकि स्टूडेंट आगे जो है आगे कोर्स में कंफ्यूज ना हो और वो अपना कोर्स जो है वो आसानी से और जो टाइम लिमिट उसको टाइम पीरियड दिया गया उसके अंदर पूरा करें। उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है कि one of the mandate set by the UGC to achieve quality in higher education is student induction program, यानी कि यूजीसी की तरफ से कहा गया है कि जो STUDENTS को हायर क्वालिटी की जो एजुकेशन देनी है उसमें इंडक्शन प्रोग्राम की भी एक महत्वपूर्ण भूमिका है। UGC has prepared Diksharambh, a guide to student induction program which can be accessed, यानी कि यूजीसी की तरफ से भी एक पीडीएफ तैयार की गई है जो कि आपकी उसको नाम दिया गया है दीक्षारंभ, जिसको आप यहाँ पर से डाउनलोड कर सकते हैं, इंग्लिश में है ये, ठीक। तो as the academic session is likely to commence soon. अब आप जैसा कि जानते हैं कि बारहवीं के जो RESULT है, ट्वेल्थ के RESULT डिक्लेयर किए जा चुके हैं ज़्यादातर बोर्ड्स की तरफ से। और अब क्या होगा, अब आपके जो चाहे आप रेगुलर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो या फिर ओपन यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो, तो अब आपको एडमिशन लेना होगा। तो उसके लिए जो है ये तैयार किया गया है।
और take appropriate action to organise student induction programme. और सभी यूनिवर्सिटी से कहा जा रहा है कि वो एक स्टूडेंट इंडक्शन प्रोग्राम जो है वो करवाए, जिसमें अपनी एक्शन प्लान, फोटोग्राफ, वीडियोस के माध्यम से सारी जानकारी जो है वो उनको दे और इसको यूनिवर्सिटी एक्टिविटी मॉनिटरिंग पोर्टल पर भी डाले ताकि इनको भी ये जानकारी मिल पाए कि आप ये काम कर रहे हैं। You are also requested to provide necessary instructions in this regard to the college institutes affiliated to your university. यानी कि अगर कोई बड़ी यूनिवर्सिटी जिसके अंडर में छोटे-छोटे कॉलेजेस भी आते हैं, जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी हो गई तो उसके अंडर में कई सारे और कॉलेजेस भी आते हैं, तो उनको भी कहा जा रहा है कि वो अपनी तरफ से भी इनको एक बार इसमें गाइडेंस दें और स्टूडेंट इंडक्शन प्रोग्राम जो है करवाएं सभी STUDENTS के लिए, ताकि उनको नेसेसरी INFORMATION जो अपने कोर्स से रिलेटेड है, अपने यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है, अपने कॉलेज से रिलेटेड है, किस तरीके से उनको अपने एकेडमिक्स को क्लियर करना है, उनके बारे में उनको जानकारी दी जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।